गीता जीपीटी, किसान जीपीटी, स्टार्टअप जीपीटी, रेसिपी जीटीपी जैसे बहुत से कस्टम जीपीटीज आपको देखने को मिल रहे होंगे। और ओपन एआई ने तो कुछ दिन पहले अपना खुद का कस्टम जीपीटी बनाने के लिए सर्विस दी थी, लेकिन उसमें गड़बड़ ये थी कि यार पैसे देने पड़ रहे थे, और अगर कोई हमारा जीपीटी यूज भी करता तो उसको भी पैसे देने पड़ते, तभी वो यूज कर पाता। अबे हमें यूट्यूब की एड्स मंजूर है, प्रीमियम देकर बंद करना नहीं। तो आज हम बनाएंगे सस्ता सुंदर टिकाऊ ChatGPT bot.
Thank you.
देखो पहले ही जान लो, चैटबॉट का मतलब ये नहीं होता कि बनाया और पैसा कमाना चालू। चैटबॉट वो एक टूल है जिसकी मदद से आपके यूजर्स के साथ इंटरेक्शन बनती है और चांसेस बढ़ जाते हैं कि आप प्रोडक्ट या सर्विस उसे बेच दो। लेकिन हम इसके अंदर थोड़ी और जुगाड़ वाली सिचुएशंस को इंप्लीमेंट करेंगे और आज के ट्रेंड क्या चल रहे हैं उससे हम चैटबॉट से कैसे बिजनेस बनाएंगे वो जान लेंगे। तो हम सीधा जाएंगे ड्रॉक्सी एआई की तरफ। ड्रॉक्सी एआई जो है वो एक फ्री फॉरएवर टूल है, एक हद तक लगभग आपको सारे कोर फीचर्स इसमें देखने को मिल जाते हैं इनके फ्री प्लान में। अब मशीन को यूज करने से पहले ये जानना जरूरी है कि वो काम कैसे करती है। मान लो मैंने अपने पूरे यूट्यूब चैनल या कंटेंट का एक डेटाबेस तैयार कर लिया जिसमें मेरे लिखे हुए blogs, podcast, website, audio, video सब है, जिसमें मैंने बिजनेस ट्रेंड्स या आइडियाज के बारे में बताया है या कैसे स्केल कर सकते हैं उनके बारे में बताया है। अब मैंने वो सारी चीजों का एक ड्राइव लिंक बना दिया जिससे एक बिगिनर को बिजनेस या कंटेंट इंडस्ट्री में जाने के लिए छोटे छोटे सीक्रेट्स भी पता चल जाए या उसको एक पाथ मिल जाए। अब मेरे पास दो ऑप्शन है, या तो मैं उस ड्राइव लिंक को पेड करके या फ्री करके लोगों में बांट दूं, या उसका एक चैटबॉट बना दूं जहां आपका कोई भी क्वेश्चन हो मेरे चैनल या वीडियोस के रिलेटेड या बिजनेस या कंटेंट के रिलेटेड, वो आप उस चैटबॉट से पूछ लो, क्योंकि वो ड्राइव लिंक जिसमें ये सारी चीजें मौजूद थी वो एक ड्रॉक्सी एआई मुझे चैटबॉट में कन्वर्ट करके दे देता है। अगर मैं आसान भाषा में बताऊं तो मेरा ही एआई अवतार आपको आंसर्स देगा। अब अगर फॉर एग्जाम्पल मैं ChatGPT में जाता हूं, एलेक्स हरमोजी जो कि एक बड़े बिजनेस क्रिएटर्स में से एक है, इनकी स्केलिंग टेक्निक्स बहुत मशहूर है, तो उनकी लर्निंग मैं अगर जीपीटी से पूछूंगा तो वो कह देगा कि मेरे पास इनफ इंफॉर्मेशन नहीं है या मेरे पास उतना डेटा नहीं है कि जिसके बारे में मैं आपको बता सकूं, लेकिन जनरली लोग क्या करते हैं मैं वो बता देता हूं। अब यहाँ पर कमी क्या आई, डेटा की। वहीं अगर मैं एलेक्स हरमोजी का एआई चैटबॉट बना दूं और उस चैटबॉट से अगर मैं उनके बेसिस पे कोई भी सवाल पूछूंगा तो एलेक्स हरमोजी का एआई चैटबॉट उसकी पर्सनैलिटी के अनुसार ही मुझे आंसर देगा। अब इसका इस्तेमाल करते हुए business, content creator, teachers, educators या मैनेजर्स भी तो आओ जान ले वो कैसे होता है।
इस्तेमाल कर सकते।
सबसे पहले हम साइन अप या लॉग इन करेंगे, हमारे सामने ऐसा डैशबोर्ड खुल जाएगा। तो सबसे पहले आप जाएंगे रिसोर्सेज में, ऐड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको चार तरीके के रिसोर्सेज देखने को मिलेंगे।
आप अपने डिवाइस से अगर कोई रिसोर्स है आपका ऑडियो वीडियो तो आप उसे अपलोड कर सकते हैं या यूट्यूब वीडियो का इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई वेबसाइट का लिंक है तो उसे पेस्ट कर सकते हैं या कोई रॉ टेक्स्ट जो कि एक ब्लॉग्स ही होते हैं उनको भी लिख सकते हैं। तो एज एन रिसोर्स के फॉर्म में आप क्या डेटा प्रोवाइड करना चाहते हैं वो डालना है आपको। हम यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल ले लेते हैं वॉरेन बफेट का एक चैटबॉट बना रहे हैं। अपलोड में क्लिक करेंगे और यहाँ अपलोड होना चालू हो जाएगा। लेकिन फ्री प्लान में आप लिमिटेड डेटा सोर्स ही डाल सकते हैं, लेकिन वो इफेक्टिव होते हैं, उतने में काम हो जाता है। अब ये जो रिसोर्सेज हमने बनाए हैं उसको चैटबॉट में इंप्लीमेंट करना है, तो हम सीधा जाएंगे चैटबॉट्स के ऑप्शन की तरफ, ऐड के ऊपर क्लिक करेंगे, जो भी रिसोर्सेज हमने डाले थे उनको सिलेक्ट करो या यहाँ से भी आप ऐड कर सकते हो। अब हमें चैटबॉट का पर्सोना डिसाइड करना है कि चैटबॉट कैसे बिहेव करे आपके साथ या उसकी पर्सनैलिटी कैसी होनी चाहिए। तो नीचे कॉन्फ़िगरेशन की टैब के ऊपर आपको चार ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। एज एन असिस्टेंट के तौर पे चैटबॉट आपको जवाब दे, या कोच के फॉर्म में, या एडवाइजर या एक्सपर्ट के तौर पे आपको जवाब दे। और चैटबॉट की टोन क्या होनी चाहिए, ह्यूमर, फ्रेंडली या फॉर्मल, वो भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। या अपना बिहेवियर खुद भी बता सकते हैं कि आपको कैसे बिहेव करना है।
ये भी तो बता, अपने एआई मॉडल को आप चुने, लेकिन फ्री प्लान में 3.5 जीपीटी वर्जन मिलेगा।
अब आपको एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन पे जाके प्राइवेट करना है, पब्लिक करना है या पासवर्ड प्रोटेक्टेड रखना है इस चैटबॉट को, वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। वैसे पासवर्ड प्रोटेक्टेड में एक फायदा है, आगे जाके आप इसे मोनेटाइज कर सकते हैं, समझ रहे हो ना। अब हम डिजाइन करेंगे चैटबॉट का इंटरफेस। आप अपने चैटबॉट के इंटरफेस को कस्टमाइज कर सकते हैं उसका नाम डाल के या कोई वेलकम मैसेज लिख के कि जब भी कोई यूजर टाइप करे तो वेलकम मैसेज उसे मिल जाए पहले, या आपके चैटबॉट के अंदर क्या कलर थीम्स होनी चाहिए वो सिलेक्ट कर सकते हैं। आप अपने चैटबॉट का लोगो या इमोजीज भी ऐड कर सकते हैं। अब बस हमारा चैटबॉट तो तैयार है, क्रिएट का ऑप्शन पे क्लिक करके आज इसको यूज और टेस्ट कर सकते हैं। सिंपली यहाँ पर वॉरेन बफेट का चैटबॉट था तो उनके बेसिस और पर्सनैलिटी के हिसाब से ही आपको आंसर्स मिलेंगे। अब अगर आपका कोई Business है तो आप अपनी वेबसाइट में इसे इंटीग्रेट कर सकते हैं।
अबे साले, तू कह रहा था ये फ्री है तो ये क्या है?
ड्रॉक्सी एआई जो है वो एक फ्री फॉरएवर टूल है एक हद तक। अब मान लो आप एक कंटेंट क्रिएटर हो, आप अपने डिस्कॉर्ड या वेबसाइट से इसे कनेक्ट कर सकते हैं। और व्हाट्सएप और टेलीग्राम का ऑप्शन भी कमिंग सून दिखा रहा है, आ जाएगा तो अच्छी बात है। इसका एक और तरीका बताता हूँ, अगर आपकी एक ही नीश है तो आप अपने यूट्यूब वीडियोस को चैटबॉट्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। हाँ, एक बात मैं आपको बता दूं कि यूट्यूब वीडियोस में सबटाइटल्स होंगे तभी ये काम कर पाता है। तो अगर आपके यूजर को कोई भी परेशानी हो यूट्यूब वीडियो में, या आपने कोई ट्यूटोरियल बताया है या कोई पॉडकास्ट में आपने कुछ बताया है, तो उसके बेसिस पे यूजर्स आपके चैटबॉट से सवाल पूछ सकते हैं और उनको जवाब मिल जाएंगे। ये टीचर्स और एजुकेशन प्लेटफॉर्म जो यूट्यूब पे चलते हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। लेकिन अब आप मुझसे पूछेंगे इसका फायदा क्या है यार, इससे क्या, ये क्या, कहाँ है ये? सबसे पहला फायदा है आपका पर्सनल इंटरेक्शन जो बनता है आपकी ऑडियंस के साथ, और दूसरा इंस्टेंट कस्टमर सेटिस्फेक्शन। अब फॉर एग्जाम्पल मान लो आपने एक कोर्स बनाया कि मैं इसको ऐसा बेचूंगा वैसा बेचूंगा, लेकिन जो हमने अभी सिचुएशन देखी जो अभी मार्केट में चल रही है वहां पर थोड़ी गड़बड़ है, तो ये कोर्स सही है कि नहीं है, क्या प्रोवाइड कर रहा है, कितनी चीजें प्रोवाइड कर रहा है, जो वादा कर रहा है वो निभाएगा कि नहीं, ये लोगों को जानना है अब। तो आपके कोर्स के अंदर जो भी प्राइवेसी पॉलिसी, रिफंड पॉलिसी, क्या ये कोर्स है, कैसा ये कोर्स है, कौन सिखाएगा, ये सारी चीजें आप एक एक कस्टमर को तो नहीं बताएंगे। तो उन प्राइवेसी पॉलिसीज का, डिस्क्लेमर्स का एक बड़ा सा पीडीएफ बनाओ और यहाँ सबमिट कर दो, उसका एक चैटबॉट बन जाएगा। और अगर किसी कस्टमर को कोई सवाल पूछने की जरूरत हुई तो वो उस चैटबॉट से पूछ लेगा और उसको वही जवाब मिलेंगे जो आपने प्राइवेसी पॉलिसी में लिखे हैं, तो ट्रांसपेरेंसी भी रहेगी। लेकिन अगर मैं आपको एक बेस्ट आइडिया दूं जिससे आप चैटबॉट बना सकते हैं और शायद शायद डे वन से ही इनकम अर्न कर सकते हैं, तो वो एक चैटबॉट की नीश है, उसे हम कहते हैं इंडियन लेबर लॉज। तो जो इंडिया के लेबर लॉज हैं उनकी पूरी पीडीएफ मौजूद रहती है। अब मान लो आपने पूरा डेटाबेस तैयार कर दिया जहां पर लेबर लॉज के बारे में हर वो चीज है जो आपको जाननी चाहिए, और अगर लोगों को अब कोई एक्शन लेना है और जानना है कि ये लॉ के अनुसार सही है या नहीं, तो वो उस चैटबॉट से पूछ सकते हैं और चैटबॉट आपको लॉ के अनुसार क्या एक्शंस लेने चाहिए वो बता देगा। और आगे जाके आप इसको लॉक्ड कंटेंट के तहत मोनेटाइज भी कर सकते हैं, अपना कंटेंट भी बना सकते हैं। वो आप कैसे कर सकते हैं? तो कॉस्मोफीड जैसे प्लेटफॉर्म्स हैं जिनसे आप लॉक्ड कंटेंट बना के उसे मोनेटाइज करते हैं। लेकिन एक और फ्री चीज है जो मैंने आपको बताई नहीं, ये वाली वीडियो जहां पर मैंने पूरा बिजनेस प्लान बना दिया है 2024 का, अगर आपको क्रिएटर इकोनॉमी में जाना है तो। मैं मिलता हूं आपको अगले साल, तब तक के लिए न्यू ईयर में बी बिजी।